स्टूडेंट, अभी तक हमने कुछ इसके Chapter 5 के पार्ट 6 पढ़ लिए हैं, ठीक है। ये Part 7 है जो आपको आज पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास में हम Part 7 में पढ़ेंगे कोलाइडी विलयन के उपयोग, ठीक है। और बस यहीं से हमारा जो इस चैप्टर का टॉपिक होगा वो एंड हो जाएगा, क्योंकि इस चैप्टर पे हमारे न्यूमेरिकल नहीं है, ठीक है। तो ये Part 7 से ही हमारा जो Chapter 5 है वो समाप्त हो जाएगा और कल हम पढ़ेंगे Chapter 6। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे कोलाइडों के उपयोग। कोलाइडों के उपयोग क्या होते हैं। अभी तक हमने गुण पढ़ा था, कुछ परिभाषाएं जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन थी वो पढ़ी थी। तो अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे कोलाइडों के उपयोग क्या होते हैं। <clears throat> अगर कोलाइडों के उपयोग की पहली बात करें तो पहला जो कोलाइडों का उपयोग होता है वो होता है आहार के रूप में। किसके रूप में होता है? आहार के रूप में, ठीक है। तो आहार के रूप में अगर प्रयोग करें तो कौन-कौन से कोलाइड जो हैं वो आहार के रूप में प्रयोग किए जाते हैं? तो दूध, दही, मक्खन, हलवा, आइसक्रीम आदि कोलाइडों का उपयोग आहार के रूप में हम लोग करते हैं। तो पहला जो उपयोग हो गया वो हमारे खाने के रूप में ही कोलाइडों का उपयोग हम करते हैं। तो किस रूप में करते हैं? दूध, दही, मक्खन, हलवा, आइसक्रीम आदि कोलाइडों का उपयोग हम किसके रूप में करते हैं? आहार के रूप में करते हैं, ठीक है। अगर सेकेंड इसके उपयोग के बारे में जाएंगे तो सेकेंड हम उपयोग करते हैं जल के शुद्धिकरण में, ठीक है। किसमें उपयोग करते हैं? जल के शुद्धिकरण में। तो जरा देख लेते हैं जल के शुद्धिकरण में हम कैसे कोलाइड का उपयोग करते हैं। देखिए, अशुद्ध जल मिट्टी के कणों से बना होता है, ठीक है। जो अशुद्ध जल होता है उसमें कुछ मिट्टी के कण होते हैं, वो कैसा होता है? तो वह ऋणावेशित कोलाइडी विलयन होता है, वो ऋणावेशित कोलाइडी विलयन होता है। इसे शुद्ध करने के लिए इसमें हम लोग फिटकरी डालते हैं और फिटकरी में उपस्थित धनायन ए एल थ्री पॉजिटिव मिट्टी के ऋणावेशित कणों को उदासीन करके स्कंदित कर देते हैं। इस प्रकार जल क्या हो जाता है? शुद्ध हो जाता है। हम क्या करते हैं, जो अशुद्ध जल होता है, मिट्टी के कणों से बना होता है, जिसमें ऋणावेशित कोलाइडी विलयन होता है, उसमें हम फिटकरी डाल देते हैं। और जब फिटकरी डाल देते हैं, जो जो धनायन के कण होते हैं वो क्या करते हैं, ऋणावेशित कणों को उदासीन कर देते हैं और स्कंदित कर देते हैं। इस प्रकार से जो जल होता है वो शुद्ध हो जाता है। तीसरे, अगर यहीं पे बात करें हम तीसरे की, तीसरा किसका, तीसरा कहाँ पे उपयोग करते हैं? तो तीसरा हम उपयोग करते हैं वाहित मल के निस्तारण में, ठीक है। कोलाइडी विलयन का जो तीसरा उपयोग है वो है वाहित मल के निस्तारण में। तो देख लीजिए यहाँ पे, जैसे शहर की जो गंदी नालियाँ होती हैं वहाँ पे जो पानी होती है वो वाहित मल कहलाता है। जो शहर की गंदी नालियाँ होती हैं वहाँ पे जो पानी बहता है, ठीक है, उसे ही हम लोग बोलते हैं वाहित मल। यह गंदगी से बना ऋण आवेशित कोलाइड होता है। ये गंदगी से बना कैसा आवेशित कण होता है? तो ऋण आवेशित कोलाइड होता है। इसके निस्तारण के लिए इसे एक कुंड में एकत्रित करके इसमें इलेक्ट्रोड लगाकर विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। इसमें क्या करते हैं, एक कुंड में एकत्रित कर लेते हैं और इसमें इलेक्ट्रोड लगा के विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। इससे गंदगी के ऋणावेशित कण एनोड द्वारा उदासीन होकर स्कंदित हो जाते हैं। इसमें जो गंदगी के ऋणावेशित कण होते हैं वो एनोड के द्वारा क्या करते हैं, उदासीन हो जाते हैं और स्कंदित हो जाते हैं। ठीक है, तथा जल हमारा क्या हो जाता है, साफ हो जाता है। और इस जल का उपयोग सिंचाई के रूप में, कचरे का उपयोग खाद के रूप में किया जाता है। तो इस प्रकार से हम वाहित मल को शुद्ध करने, मतलब वाहित मल के निस्तारण में किसका उपयोग करते हैं, कोलाइडी विलयन का। ठीक है, अगला जो उपयोग हम करते हैं तो चर्म शोधन में करते हैं। चर्म शोधन मतलब चमड़े के शोधन में। देखिए तो चमड़े के शोधन में हम किस प्रकार से इसका उपयोग करते हैं। चमड़ा कैसा होता है, तो चमड़ा प्रोटीन से कणों से बना होता है। कैसा बना होता है, चमड़ा जो हमारा होता है वो बना होता है प्रोटीन के कणों से। ये कैसा कोलाइड होता है, तो ये कोलाइड होता है धनावेशित कोलाइड होता है। इसके शोधन के लिए इस पर टेनिन नामक, ठीक है, ये जो है टेनिन नामक एक पदार्थ होता है, तो टेनिन नामक ऋण आवेशित कोलाइड डाला जाता है। इससे पारस्परिक स्कंदन के कारण चमड़े की प्रोटीन स्कंदित हो जाती है। इससे चमड़े पर कठोर परत का निर्माण हो जाता है तथा इसमें दुर्गंध भी नहीं आती है। ठीक है, तो ये उपयोग होता है चर्म शोधन में। अगर हम बात करेंगे फाइव पॉइंट की, तो फाइव पॉइंट हम प्रयोग करते हैं इसका कोलाइडी विलयन का जो उपयोग होता है वो होता है औषधियों के रूप में। औषधियों के रूप में हम किस प्रकार से इसका उपयोग करते हैं, तो औषधियों के रूप में हम इसका प्रयोग करते हैं। कोलाइडों की अधिशोषण क्षमता अधिक होती है, ठीक है, अगर इनकी अधिशोषण क्षमता जो होती है वो अधिक होती है और इस कारण इनको होने के कारण इनका जो उपयोग होता है औषधि उद्योग में भी किया जाता है। जैसे अगर बात करें तो पहले हम बात करते हैं आर्जीरोल एवं प्रोटाजिरोल की। तो आर्जीरोल और प्रोटाजिरोल चांदी जो होती है के रक्षित कोलाइडी विलयन है। इनका उपयोग हम किस में करते हैं, तो इनका उपयोग जो आर्जीरोल और हमारा प्रोटाजिरोल है इसका हम उपयोग आंखों की पलकों के रोगों के उपचार में करते हैं। ठीक है, इसका उपयोग किस में किया जाता है, तो आंखों की जो पलकें होती हैं उनके रोगों के उपचार में इसका उपयोग किया जाता है। दूसरी अगर यहीं पे बात करें एंटीमनी की, तो एंटीमनी जो कोलाइड हमारा होता है इसका उपयोग हम प्रयोग करते हैं कालाजार रोग के उपचार में। एंटीमनी जो कोलाइड होता है इसका उपयोग हम कालाजार रोग के उपचार में करते हैं। अगर यहीं पे बात करेंगे दूसरे की, तो यहाँ पे जो सोना हो गया, कापर हो गया और यहाँ पे आयरन हो गया, ठीक है, एफ ई जिसको बोलते हैं, कैल्शियम हो गया, सी ए और मैग्नीज एम एन, ये आज जो धातुएं होती हैं इनका उपयोग हम करते हैं स्वास्थ्यवर्धक टॉनिक में किया जाता है। जो सोना, कापर मतलब ए यू और सी यू या फी, सी ए, एम एन, इन सब धातुओं का उपयोग हम स्वास्थ्यवर्धक टॉनिक में करते हैं।
ठीक है। अगर यहीं पे अगले कोलाइड की बात करें तो कोलाइडी गंधक जो होती है, ठीक है, इसका उपयोग हम कहाँ पे करते हैं? तो इसका उपयोग हम करते हैं कीटाणुनाशक के रूप में, ठीक है। तो कोलाइडी गंधक का जो उपयोग होता है वो उपयोग किया जाता है कीटाणुनाशक के रूप में, ठीक है। तो ये उपयोग थे औषधि के रूप में। अगर यहीं पे बात करें तो अगले जो हमारा उपयोग होगा वो होगा रक्त स्राव को रोकने में। हम कोलाइडी विलयन का उपयोग रक्त स्राव के रोकने में भी करते हैं। तो रक्त स्राव के रोकने में कैसे करते हैं? रक्त एल्बुमिन से बना होता है, ठीक है। रक्त जो होता है वो किससे बना होता है? तो एल्बुमिन से बना हुआ कोलाइडी विलयन होता है। इसमें ऋण आवेशित कण होते हैं। रक्त स्राव को रोकने के लिए एफीसीएल थी, फेरस क्लोराइड विलयन या फिटकरी का ताजा विलयन काम में लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे रक्त स्राव को रोकने के लिए हम किसका विलयन लेते हैं? तो यहाँ पे हम काम में लेते हैं फेरस क्लोराइड का विलयन या तो फिटकरी का ताजा विलयन, ये काम में लेते हैं। इसमें उपस्थित जो धनायन होते हैं एफ ई थ्री पॉजिटिव और ए एल थ्री पॉजिटिव, ठीक है, ये रक्त के कण आवेशित कणों को उदासीन कर स्कंदित कर देते हैं। ये जो एफ ई थ्री पॉजिटिव होता है, ए एल थ्री पॉजिटिव होता है, ये रक्त के जो ऋण आवेशित कण होते हैं ये क्या करते हैं, ये ऋणावेशित आवेशित कणों को उदासीन कर देते हैं और स्कंदित कर देते हैं। इस प्रकार रक्त का थक्का, ठीक है, यहाँ पे धक्का लिख गया है तो इसको सही कर लीजिए, यहाँ पे ये थक्का है, ठीक है। तो रक्त का थक्का बनने के कारण यहाँ पे क्या होता है, रक्त स्राव और रुक जाता है। तो इस प्रकार से ये रक्त जो स्राव होता है ये क्या हो जाता है, रुक जाता है। अब यहाँ पे बात करें इसका जो अगला उपयोग करते हैं, तो अगला उपयोग हम करते हैं धूम्र अवक्षेपण में, ठीक है। कहाँ पे करते हैं अगला उपयोग? धूम्र अवक्षेपण में। तो देख लीजिए धूम्र अवक्षेपण का जो ये फिगर बना हुआ है इसे देख लीजिए, यहाँ पे ये फिगर है, इसे हम लोग बोलते हैं क्रोटेल अवक्षेपक भी बोलते हैं, ठीक है। ये देख लीजिए यहाँ पे इस फिगर बना आपको दिखाई पड़ रहा होगा। यहाँ पे ये लिखा हुआ है कार्बन और धूल युक्त गैस यहाँ से निकलती, ऊपर से हम उच्च विभव होता है, उच्च विभव यहाँ से निकलता है। और यहाँ से अगर बात करें तो यहाँ ये ये लिखा है, तो यहाँ से ये जो होती है ये चिमनी होती है, और यहाँ पे जो लिखा होता है ये ईंटें जैसे जो बने ईटा होता है ये, यहाँ पे कार्बन और यहाँ पे ये ईंटें बने होते हैं, ये चिमनी होती है। चिमनी आपने देखी होगी, जब ऊपर ईंटें ईंटें जब बनाए जाते हैं तो चिमनी लगी होती है। तो ये चिमनी है, यहाँ पे ईंटें रखे हुए हैं, और यहाँ से ये जो निकलती है ये कण रहित व्यर्थ गैस, यहाँ से कण होते हैं हट जाते हैं, और वहाँ से कण हटने के बाद जो गैस निकलती है वो, ठीक है। अगर यहाँ बात करें इसकी तो ये क्या भरा हुआ है, तो ये जो भरा हुआ है ये भरा हुआ है कार्बन और धूल कण पृथक, ठीक है, मतलब कार्बन और धूल जो कण होते हैं वो पृथक पृथक भरे भरे होते हैं। तो ये हमारा धूम्र अवक्षेपण का चित्र है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इसको हम लोग बोलते क्या हैं, तो इसको हम क्रोटेल अवक्षेपक भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसे फिगर को बना लीजिएगा, आगे बात करते हैं इसकी। तो देखिए फैक्ट्रियों, सबसे पहले फैक्ट्रियों की बात कर लेते हैं। जो फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं कार्बन व धूल कणों से ऋण आवेशित कोलाइडी विलयन होता है। जो फैक्ट्रियों से जो निकलने वाला धुआं होता है वो किसका बना होता है, तो वो कार्बन और धूल, धूल में ये बड़ी की मात्रा चढ़ा, बड़ा वो की मात्रा चढ़ा लीजिएगा, धूल कणों से बना ऋण आवेशित कोलाइडी विलयन होता है। यह प्रदूषण, यहाँ पे प्रदूषण भी सही कर लीजिएगा, बड़ा वो की मात्रा चढ़ाएगा, तो प्रदूषण युक्त होता है। अतः इसे प्रदूषण रहित बनाने के लिए इसे एक विशेष प्रकार के यंत्र से गुजारा जाता है, जिसे हम लोग बोलते हैं क्रोटेल धूम्र अवक्षेपक कहते हैं। जब यहाँ से हम गुजारते हैं तो इस यंत्र में प्रबल एनोड प्लस लगा होता है, ठीक है, पॉजिटिव को एनोड बोलते हैं। तो इस यंत्र में प्रबल एनोड धनात्मक जो होता है वो लगा होता है। उच्च वोल्टता की विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, जब यहाँ पे हम उच्च धारा मतलब उच्च वोल्टा की विद्युत धारा ऊपर से प्रवाहित करते हैं तो धुएं में उपस्थित जो कार्बन और धूल के कण होते हैं वो क्या होते हैं, ऋण आवेशित कण एनोड द्वारा उदासीन स्कंदित हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम क्या करते हैं, उच्च वोल्टा की जो विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो धुएं में उपस्थित जो कार्बन और धूल के जो कण होते हैं वो आवेशित होकर ऋण आवेशित कण एनोड द्वारा उदासीन होकर क्या हो जाते हैं, स्कंदित हो जाते हैं। तो इस प्रकार जो प्रदूषण रहित धुआं होता है वो बाहर निकलता है। इस प्रकार जो हमारा होता है तो प्रदूषण रहित जो धुआं होता है वो क्या होता है, बाहर निकलता है। तो इस तरह से हम इसके उपयोग में भी इसका कोलाइडी विलयन का उपयोग करते हैं। अगले अगर उपयोग की बात कर लेते हैं तो डेल्टा के निर्माण में भी किसका उपयोग किया जाता है, कोलाइडी विलयन का। तो नदी का जल मिट्टी के कणों से बना होता है। जब नदी का जल होता है वो किससे बना होता है, उसमें मिट्टी के कुछ मिक्सचर होता है, तो मिट्टी के कणों से बना होता है। वो कैसा होता है, तो ऋण आवेशित कोलाइडी विलयन होता है। उसे हम बोलते क्या है, ऋण आवेशित कोलाइडी विलयन। जब नदियां जो होती हैं वो समुद्र में मिलती हैं, जब नदियां क्या होती हैं जाके समुद्र में मिलती हैं, तथा नदी के जल में उपस्थित मिट्टी के ऋण आवेशित कण समुद्री जल में उपस्थित विद्युत अपघट्य के धनायनों Na पॉजिटिव, के पॉजिटिव और Mg2 पॉजिटिव द्वारा क्या हो जाते हैं, स्कंदित हो जाते हैं। और जब ये स्कंदित हो जाते हैं तो इस प्रकार जो नदी के मिलने के स्थान पर जो होता है वो मिट्टी का ढेर जो होता है वो लग जाता है, ठीक है। मिट्टी वहां पे क्या होती है, जम जाती है, मिट्टी का ढेर लग जाता है। इससे नदी का जो जल होता है ये दो भागों में बट जाता है, जिसके फलस्वरूप मिट्टी के ढेर से जो होती है ये इस प्रकार की त्रिकोणीय संरचना का निर्माण हो जाता है। जहाँ पे जो मिट्टी जम जाती है हमारी, वहां से एक त्रिकोणीय संरचना का निर्माण हो जाता है और उसे ही हम लोग बोलते हैं डेल्टा। तो इस प्रकार से डेल्टा का निर्माण हो जाता है।
ठीक है, तो ये था इसका चौथा उपयोग। डेल्टा के निर्माण में भी किसका उपयोग होता है, तो इसका उपयोग होता है कोलाइडी विलयन का। अगर यहाँ पे अगली बात करें तो अगली बात करें रबर उद्योग में, रबर उद्योग में भी इसका उपयोग किया जाता है। अगर रबर की बात कर लें तो रबर हमारा कणों का जल से बना ऋण आवेशित कोलाइड होता है। रबर भी कैसा होता है कि जल में बना हुआ ऋण आवेशित कोलाइड होता है। इसको जब हम रबर को उबालते हैं तो इसके कणों पर उपयोग जो उपस्थित प्रोटीन की रक्षक परत होती है वो टूट जाती है। जब हम इसको उबाल देते हैं तो इस पर जो प्रोटीन की रक्षक परत जमी हुई होती है वो क्या हो जाती है, टूट जाती है और निकल जाती है। और विलयन में यह रबर अवक्षेपित हो जाता है। इस अवक्षेपित रबर में सल्फर यदि हम मिला दें, ये जो अवक्षेपित रबर होता है इसमें अगर हम सल्फर मिला दें तो मिलाकर हम वल्कनीकृत रबर प्राप्त कर लेते हैं। किस प्रकार की रबर प्राप्त करते हैं, वल्कनीकृत रबर। इस रबर की प्रत्यास्थता क्या होती है, अधिक होती है। अगर इस रबर की बात करें तो इस रबर की जो हो जाती है प्रत्यास्थता, जब हम सल्फर मिला देते हैं तो इसकी प्रत्यास्थता क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है। ठीक है, तो इस प्रकार से रबर उद्योग में भी हम किसका प्रयोग करते हैं, तो इस प्रकार से इसका भी उपयोग होता है कोलाइडी विलयन का। अगर अगली ए नंबर की बात करें तो अगला उपयोग होता है फोटो फोटोग्राफी के रूप में। फोटोग्राफी में किस प्रकार से उपयोग करते हैं, तो फोटोग्राफी में जिलेटिन एक पदार्थ होता है युक्त सिल्वर ब्रोमाइड, ठीक है, सिल्वर ब्रोमाइड, तो जिलेटिन युक्त सिल्वर ब्रोमाइड जो होता है उसका कोलाइडी विलयन हम क्या करते हैं, काम में लेते हैं। इसमें जो जिलेटिन होता है वो रक्षी कोलाइड का कार्य करता है। जिलेटिन युक्त सिल्वर ब्रोमाइड को सेलुलोइड की परत पर लेपित करके फोटोग्राफिक फिल्म तैयार की जाती है। ठीक है, यहाँ पे फिल्म लिख गया है, इसको सही कर लीजिएगा, फिल्म तैयार की जाती है। तो इस प्रकार से फोटोग्राफी के रूप में भी किसका प्रयोग करते हैं, कोलाइडी विलयन का। अगला उपयोग कहाँ पे करते हैं, तो बारिश में भी हम इसका उपयोग करते हैं। किसका, कोलाइडी विलयन का। कैसे करते हैं, तो देख लीजिए, बादलों में परिक्षिप्त प्रावस्था द्रव व परिक्षेपण माध्यम क्या होती है, गैस होती है। बादलों में परिक्षिप्त प्रावस्था द्रव होती है और फिर परिक्षेपण जो माध्यम होता है वो क्या होता है, गैस होता है। शीतल वायु में बादलों में उपस्थित जल वाष्प के कण, ठीक है, बादलों में जो जब शीतल वायु चलती है तो बादलों में जो उपस्थित जल होता है और वाष्प के कण आपस में क्या करते हैं, संघनित हो जाते हैं और आपस में संघनित होकर छोटे-छोटे जल बिंदुओं का रूप धारण कर लेते हैं। यह जल बिंदु जो होता है आपस में टकराकर बड़े हो जाते हैं और इस प्रकार जल बिंदु के रूप में धरती पर गिरने लगता है। तो इस प्रकार से हम बारिश में भी किसका उपयोग किया जाता है, तो कोलाइडी विलयन का उपयोग किया जाता है। अगले अगर उपयोग की बात कर लेते हैं तो अगला उपयोग हमारा जो लास्ट नंबर है ठीक है, थोड़ा सा देख लीजिए, यहाँ पे रह गया था, इसको पढ़ लीजिए। इन बादलों पर क्या होता है, वायुयानों तथा विद्युत अपघट्टों का छिड़काव करके भी कृत्रिम बारिश करवाई जाती है। मतलब अगर बारिश नहीं भी होती है तो भी हम कृत्रिम बारिश करवा सकते हैं। कैसे करवा सकते हैं? इन बादलों पर हम वायुयानों द्वारा विद्युत अपघट्टों का छिड़काव कर देते हैं और जब हम इन बादलों पर विद्युत अपघट्टों का छिड़काव करवा देंगे तो कृत्रिम बारिश हो सकती है। ठीक है, अगर यहीं पे ट्वेल्व नंबर जो आखिरी नंबर है हमारा, ठीक है, यहाँ पे बात करते हैं इसके उपयोग में, तो आकाश का रंग नीला दिखाई देना, ठीक है, ये भी किस कारण से होता है? तो कोलाइडी विलयन के कारण होता है। आकाश का जो रंग हमें नीला दिखाई पड़ता है ये किस कारण से होता है? कोलाइडी विलयन के कारण। तो चलो देख लेते हैं, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। इसमें अगर पढ़ते हैं तो देखिए वायुमंडल में जो उपस्थित होती है धूल, ठीक है, वायुमंडल में कैसी उपस्थित होती है? धूल उपस्थित होती है जो जम जाती है, और जल के जो कण होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, वहां पे निरंतर उड़ते रहते हैं। क्या करते हैं? निरंतर उड़ते रहते हैं, मतलब लगातार उड़ते रहते हैं। और यह कण प्रकाश के नीले भाग को, ये कण क्या करते हैं, जो प्रकाश का नीला भाग होता है उसे प्रकीर्णित करते हैं। ठीक है, यहाँ पे प्रकीर्णित भी सही नहीं लिखा है, सही कर लीजिएगा, बड़ी की यहाँ पे लगा दीजिएगा, ठीक है, प्रकीर्णित इस प्रकार से लिख दीजिएगा, प्रकीर्णित करते हैं। और जब यह प्रकाश हमारी आंखों तक पहुंचता है, ठीक है, तो हमें आकाश का रंग कैसा दिखाई पड़ता है? नीला दिखाई देता है, क्योंकि नीले प्रकाश की जो तरंग दर्द हो, तरंग दैर्ध्य होती है वो सबसे कम होती है। नीले प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो क्या होती है? सबसे कम होती है। और यह घटना प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होती है। ठीक है, किसके कारण होती है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होती है। तो इस प्रकार से कोलाइडी विलयन का जो उपयोग होता है वो कहाँ पे होता है? आकाश के रंग नीला दिखाई देने में। तो ये कुछ जो इम्पोर्टेंट थे कोलाइडी विलयन के हमारे क्या उपयोग, वो हमने पढ़ लिए। और बस यहीं से हमारा जो चैप्टर होता है वो फिनिश होता है। कल हम चैप्टर कौन सा पढ़ेंगे? चैप्टर सिक्स, फाइव चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। चैप्टर जो सिक्स वो कल हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो यहीं से हमारी जो क्लास होती है वो फिनिश होती है।